हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 10 science का chapter number 2 acid bases and salts का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक मोटिवेशनल कोट आपके लिए लिखा हुआ है, work hard in silence, let success make the noise. बहुत अच्छा कोट है, ज़्यादा समझाने का जरूरत नहीं है। आ, आप जो भी पढ़ाई कर रहे हैं चुपचाप पढ़ाई करते रहिए, रिजल्ट आएगा तो सबको पता चल जाएगा आपने कितना ईमानदारी से मेहनत किया था और कितना नहीं किया था। ठीक है, ज़्यादा हल्ला करने का जरूरत नहीं है कि आपका 3 चैप्टर 4 चैप्टर कंप्लीट हो गया, फिजिक्स कंप्लीट हो गया, ऐसा हल्ला करने का जरूरत नहीं है। ठीक है, चुपचाप पढ़ते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। कुछ एमसीक्यूज लिए हैं और कुछ लंबे क्वेश्चंस लिए हैं, दोनों टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम चुन चुन के डाले हैं जिससे आपका पूरा चैप्टर का रिवीजन हो जाएगा। तो आराम आराम से वीडियो को देखिए और समझिए। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 का number 1, yellow colour of turmeric changes to red on addition of soap solution. ये तो हमें पता है कि टर्मरिक क्या है, एक इंडिकेटर है। इसका कलर येलो से क्या हो जाता है, रेड हो जाता है जब कोई बेसिक चीज़ इस पर एक्ट करता है तब। ठीक है, सोप सॉल्यूशन एक बेसिक नेचर का होता है, इसलिए ये इसका कलर येलो से रेड कर देता है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, एक सब्सटेंस लेते हैं पी। जब इसको हम टर्मरिक में ऐड करते हैं तो कोई चेंज इन कलर दिखने को नहीं मिलता है। ठीक है, इतना समझे। अगर ये पी सब्सटेंस बेस होता तो ये क्या करता, इस टर्मरिक को रेड कर देता है कि नहीं, लेकिन रेड तो नहीं किया, इसका मतलब ये सब्सटेंस जो भी है बेस नहीं है, समझे। तो which of the following is definitely true about substance P. P के बारे में क्या ट्रू है वो बताना है। पी क्या एसिड है? देखिए बेस नहीं है हमें ये पता है, एसिड भी हो सकता है, न्यूट्रल सब्सटेंस भी कुछ हो सकता है, तो ये डेफिनेटली ट्रू नहीं बोल सकते, सॉल्ट नहीं बोल सकते। P is not a base, हाँ ये एकदम पक्के तौर पे बोल सकते हैं कि पी बेस नहीं है, P is a neutral substance, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, डेफिनेटली ट्रू नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर, समझे कि नहीं। चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, number 2, which of the following are properties of acids. Acid का प्रॉपर्टी चुनना है इसमें से। P they are bitter in taste, ये क्या सही है कि नहीं? तो ये तो गलत है। एसिड का टेस्ट कैसा होता है? सावर होता है। बिटर टेस्ट किसका होता है? बेस का होता है। तो ये स्टेटमेंट तो गलत हो गया। They react with metals to produce hydrogen gas, बहुत ही फेमस स्टेटमेंट, तो ये राइट स्टेटमेंट है। They are easily soluble in water, तो ये भी पानी में घुल जाते हैं, ये भी राइट स्टेटमेंट है। तो Q and R, only Q and R, option number C होगा राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट ये देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Anand took 4 colourless solution P Q R and S and perform the following test. ये सब टेस्ट करता है। सॉल्यूशन पी को पहले मिथाइल ऑरेंज के साथ ट्रीट करता है, देखता है कि कोई कलर में चेंज नहीं होता है। फिर उसको फेनोफ्थेलिन के साथ टेस्ट करता है, फिर कोई चेंज नहीं। रेड लिटमस के साथ भी कोई चेंज नहीं, ब्लू लिटमस के साथ भी चेंज नहीं। वैसे क्यू के साथ वो टेस्ट करके ये सब रिजल्ट पाता है, आर के साथ ये सब रिजल्ट और एस के साथ ये सब रिजल्ट।
क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं, which, uh, what is the definite conclusion that Anand can reach. तो ये सब टेस्ट देख के बताना है कि क्या कंक्लूजन निकल सकता है। तो देखिए इसके लिए आपको ये जो टेबल है ये या-, याद होना चाहिए। जब हम चैप्टर पढ़ा रहे थे तो इसको बताए थे कि एसिड और बेस कौन से कौन से इंडिकेटर के साथ कौन सा कौन सा कलर देता है। ब्लू लिटमस, लिटमस वाला तो सबको मालूम होता है कि, अ, एसिड जो है वो ब्लू को रेड कर देता है और बेस जो है वो रेड को ब्लू कर देता है, ठीक है। याद नहीं रहता है ये दोनों, फेनोप्थलीन और मिथाइल ऑरेंज वाला। देखिए एसिड जो है फेनोप्थलीन को, फेनोप्थलीन में कलरलेस ही रहता है और बेस उसको पिंक कर देता है, ये याद रखिएगा। और मिथाइल ऑरेंज एसिड जो है मिथाइल ऑरेंज के साथ रिएक्ट करके रेड कलर देता है और बेस येलो कलर देता, देता है, ठीक है। तो देखिए इस टेबल को ध्यान से देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं कहाँ पे चेंज आया है। यहाँ पे चेंज देखने को मिल रहा है। सॉल्यूशन क्यू मिथाइल ऑरेंज के साथ रेड कलर दे रहा है। मिथाइल ऑरेंज के साथ रेड कलर कौन देता है, तो आप बोलेंगे एसिड। तो इससे हमें समझ में आ गया कि ये सॉल्यूशन क्यू क्या है, एसिड है, ठीक है। और फिर यहाँ पे भी एक टेस्ट है, ये अब ब्लू लिटमस को रेड कर दे रहा है, तो इससे भी और साबित हो गया कि ये क्यू जो है वो एसिड ही है। फिर वैसे ही, आ, सॉल्यूशन एस देखिए, आ, ये पिंक फेनोप्थलीन को पिंक कर दे रहा है, तो कौन सा चीज़ फेनोप्थलीन को पिंक करता है, तो आप बोलेंगे बेस जो है फेनोप्थलीन को पिंक कर देता है, है कि नहीं। इससे समझ में आ गया कि ये सॉल्यूशन एस जो है ये बेस है, ये एसिड था। और यहाँ पे भी समझ में आ रहा है कि ये रेड लिटमस को ब्लू कर रहा है, मतलब ये बेस है पक्का। तो ये, आ, सॉल्यूशन क्यू और एस के बारे में तो पता चल गया, ये एसिड है, ये बेस है। सॉल्यूशन पी किसी के साथ कुछ भी चेंज नहीं कर रहा है, सॉल्यूशन आर भी किसी इंडिकेटर के साथ कोई चेंज नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे हम श्योर नहीं है कि ये एसिड है कि बेस है कि न्यूट्रल सब्सटेंस है। यहाँ पे भी श्योर नहीं है एसिड है कि बेस है कि न्यूट्रल सब्सटेंस है। अब यहाँ पे ऑप्शंस एनालाइज कर लेते हैं। पहला ऑप्शन है both P and S are salt solution. P के बारे में तो हमें कुछ पता ही नहीं, लेकिन एस के बारे में हमें पता था कि ये क्या था, अ, बेस था, है कि नहीं। तो सॉल्ट सॉल्यूशन तो नहीं होगा, ये गलत हो गया। फिर, अ, both Q and S are basic solution, Q और एस दोनों बेसिक सॉल्यूशन है, नहीं ये भी गलत हो गया क्योंकि क्यू तो एसिडिक सॉल्यूशन था, ये गलत स्टेटमेंट है। Q and R are salt solution, Q and R are salt solution, तो क्यू तो हमें पता है एसिड है, तो ये भी गलत हो गया। Both P and R are neutral solution, P और आर, हाँ दोनों किसी इंडिकेटर के साथ कोई भी कलर चेंज नहीं कर रहा है, इसका मतलब दोनों क्या है, न्यूट्रल सॉल्यूशन है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। समझे, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था ये, इसके लिए आपको ये चीज़ याद होना बहुत ज़रूरी है।
आगे मूव करते हैं नंबर फोर पे। In an attempt to demonstrate electrical conductivity through an electrolyte, the following apparatus was set up. ऐसा apparatus सेटअप किया गया। Which of the following statements correct है वो बताना है। Number one, the bulb will not glow because the electrolyte is not acidic. यहाँ पे जो लिक्विड लिया गया है इलेक्ट्रोलाइट, ये एक बेसिक सॉल्यूशन लिया हुआ है, ये एसिडिक नहीं है, तो इसलिए बोला जा रहा है ये बल्ब ग्लो नहीं करेगा। तो क्या ये बात सही है? तो नहीं, ये स्टेटमेंट गलत है। बल्ब ग्लो करेगा या फिर नहीं करेगा ये डिपेंड करता है कि जो इलेक्ट्रोलाइट आपने लिया है वो आयंस देता है कि नहीं। तो इस ये आयंस दे देगा इजीली, एन ए प्लस और ओ एच माइनस आयंस, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा, गलत स्टेटमेंट है वो। The bulb will glow because NaOH is a strong base and furnish ions for conduction. एकदम right statement. Bulb will not glow because the circuit is incomplete. Circuit क्या इनकम्प्लीट है? ये बैटरी है, ये बल्ब है, यहाँ पे स्विच है, यहाँ से लगातार गया सर्किट, सर्किट तो पूरा कंप्लीट है, तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। Bulb will not glow because it depends upon the type of electrolytic solution. तो ये तो सही है, बल्ब तो ग्लो करेगा, तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगा, ठीक है। तो कौन सा सही था फिर? ओनली टू, मतलब ये वाला, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, समझे? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। और हाँ, यहाँ पे ये भी याद रखिएगा, अगर यहाँ पे इम्प्योर वाटर लेते जैसे कि रेन वाटर, तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होता है। वही अगर यहाँ पे आप डिस्टिल वाटर लेते, आगे ये क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं, डिस्टिल वाटर सबसे प्योर फॉर्म ऑफ वाटर होता है, तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होता है, ठीक है। Number five, Payal has to arrange the following in decreasing order of hydroxide ion concentration. Hydroxide मतलब OH माइनस आयन का कंसंट्रेशन बताना है, ठीक है, घटते क्रम में सजाना है। तो OH माइनस आयन मतलब अब H प्लस से इसको रिलेट कीजिए, जहाँ पे H प्लस ज़्यादा होगा वहाँ पे OH माइनस कम होगा, ठीक है। तो इसका वाइन है, मिल्क ऑफ मैग्नेशिया है, मिल्क ऑफ मैग्नेशिया का formula M G O H whole twice, ये याद रखेंगे आप। और ब्लड है, तीनों का पीएच दिया हुआ है। तो देखिए इसमें सबसे ज़्यादा पीएच यहाँ पे है, मतलब सबसे ज़्यादा हाइड्रोक्साइड आयन यहीं पे होगा, ठीक है। उसके बाद हाइड्रोक्साइड आयन इसमें होगा और उसके बाद सबसे कम हाइड्रोक्साइड आयन इसमें होगा। तो पहले होगा मिल्क ऑफ मैग्नेशिया, फिर होगा ब्लड, फिर होगा वाइन, ऑप्शन नंबर सी। वही अगर इस क्वेश्चन में हाइड्रोक्साइड नहीं देके हाइड्रोनियम दे देते तो ये सीरीज उल्टा पलट जाता। पहले आपको वाइन करना पड़ता क्योंकि इसमें हाइड्रोजन आयन ज़्यादा है, उसके बाद ब्लड, उसके बाद मिल्क ऑफ मैग्नेशिया, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स।
Which of the following salt does not contain water of crystallization? किसमें वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन नहीं है? अब ये सवाल तो वही बच्चा कर पाएगा जिसको इन सब का फॉर्मूला मालूम है, है कि नहीं? तो ये चारों का फॉर्मूला यहाँ पे लिख रखे हैं। देखिए, ब्लू विट्रोल, इसमें पाँच वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है, बेकिंग सोडा में वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन नहीं है, वॉशिंग सोडा में ten molecules of water of crystallization है, और जिप्सम में भी दो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है। तो किसमें वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन नहीं है? Baking soda. Option number B होगा राइट आंसर। ठीक है, ये यहाँ पे चारों का फॉर्मूला इसलिए लिख रखे हैं क्योंकि आप ये याद करना बहुत ज़रूरी है, तरह तरह से क्वेश्चन आता है इसके ऊपर। नेक्स्ट, अब एमसीक्यूज खत्म हो गया, अब थोड़े लॉन्ग क्वेश्चन पे आ जाते हैं। Number two, in the following schematic diagram for the preparation of hydrogen gas as shown in figure, what would happen if the following changes are made? ये कुछ चेंजेस करेंगे और देखेंगे क्या इफेक्ट मिलता है। ठीक है, पहला है in place of zinc granules. यहाँ पे आप देख रहे हैं किसका किसका रिएक्शन है। डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड लिया हुआ है और जिंक ग्रैन्यूल्स। जिंक एक मेटल है plus H two S O four. कोई भी एसिड मेटल के साथ रिएक्ट करके क्या करता है, एक सॉल्ट बनाता है Z N S O four plus hydrogen gas निकलता है। ये हाइड्रोजन गैस का बबल्स यहाँ पे निकल रहा है। इसी को अगर हम यहाँ पे बर्निंग कैंडल लाएंगे तो पॉप साउंड के साथ जलता है ये। ठीक है, तो बोला जा रहा है जिंक ग्रेन्यूल्स ना लेके जिंक डस्ट लेंगे तो क्या होगा? तो डस्ट यानी पाउडर होगा, वो पाउडर के फॉर्म में और जल्दी रिएक्ट होगा। इसको आप ऐसे ही समझिए कि अगर आप एक गिलास पानी लेते हैं, उसमें अगर आप मिश्री घोलेंगे तो वो ज़्यादा टाइम में घुलेगा। वही आप चीनी का पाउडर करके घोलेंगे तो वो बहुत जल्दी घुल जाएगा, है कि नहीं? तो जितना छोटा पार्टिकल होता है उतना जल्दी वो रिएक्शन, रिएक्शन करता है। तो जिंक डस्ट जब लेंगे तो हाइड्रोजन गैस जो निकलेगा वो ग्रेटर स्पीड के साथ निकलेगा। ठीक है, दूसरा, instead of dilute sulphuric acid dilute hydrochloric acid अगर लें, इसके जगह पे एच सी एल अगर ले तो क्या होगा? तो दोनों ही स्ट्रॉन्ग एसिड है, same amount of hydrogen gas evolve होगा। ठीक है, क्योंकि दोनों ही स्ट्रॉन्ग एसिड है। In place of zinc copper turnings are used. Zinc के जगह पे आप कॉपर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो क्या होगा? तो ये क्वेश्चन देखने के लिए, करने के लिए आपको ये मेटल रिएक्टिविटी सीरीज याद होना चाहिए, चैप्टर नंबर थ्री का। ठीक है, इसको याद करने का ट्रिक भी बता रखे थे, तो देखिए उस पर भी नहीं जाते हैं, फिलहाल ये क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। बोला जा रहा है कि जिंक का जगह पे अब आप क्या ले रहे हैं, कॉपर ले रहे हैं। अभी हमने रिएक्शन क्या देखा था, Z N plus H two S O four मिल रहा था Z N S O four plus H two. यहाँ पे जिंक जो था हाइड्रोजन को क्या कर रहा है, डिस्प्लेस कर दे रहा है, उसके जगह पे हाइड्रोजन के जगह पे जिंक आ रहा है। ठीक है, क्यों? क्योंकि जिंक इस रिएक्टिविटी सीरीज में हाइड्रोजन के ऊपर है, उसलिए जिंक ज़्यादा पावरफुल है, ये हाइड्रोजन को इजीली डिस्प्लेस कर पा रहा है। लेकिन अगर हम जिंक के जगह पे अगर कॉपर यूज़ करेंगे तो क्या ये हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो हाइड्रोजन गैस यहाँ पे ये रिएक्शन ही नहीं होगा, हाइड्रोजन गैस भी नहीं निकलेगा। ठीक है, तो अगर कॉपर टर्निंग्स लेंगे तो hydrogen gas is not evolve, reason हम यहाँ पे लिख दिए हैं, ठीक है। Question number D, sodium hydroxide is taken in place of sulphuric acid and the tube is heated. Zinc तो जिंक ही है, एच टू एस ओ फोर ना लेके, ये एसिड था, एसिड ना लेके आप क्या ले रहे हैं, sodium hydroxide N A O H, strong base ले रहे हैं। तब क्या ये रिएक्शन होगा, तब भी क्या हाइड्रोजन गैस निकलेगा, तो हाँ निकलता है। और यहाँ पे एक सॉल्ट फॉर्म होता है जिसको बोलते हैं sodium zincate, N A two Z N O two. Very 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 important. Direct question आया था एक बार Board Exam में कि जब जिंक, अ, सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्ट करता है तो कौन सा कौन सा प्रोडक्ट मिलता है वो बताइए। तो सोडियम जिंकेट, बहुत लोगों को फॉर्मूला याद था लेकिन ये नाम याद नहीं था तो कुछ मार्क्स कट गया था, ठीक है। चलिए, तो ये अच्छा क्वेश्चन था। नंबर थ्री पे आते हैं। Varun took sample A and added dilute hydrochloric acid to it. कोई सब्सटेंस लिया ए और इसमें H C L acid add कर दिया। अ कलरलेस गैस एक्स निकलता है, ठीक है, which turned lime water milky. Lime water milky कर रहा है ये एक्स, इसका मतलब हम कंफर्म हो गए कि ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस ही होगा, ठीक है। और एसिड के साथ क्या रिएक्ट करके कार्बन डाइऑक्साइड गैस देता है, तो पक्का कोई कार्बोनेट ही होगा, मेटल कार्बोनेट या फिर बाई कार्बोनेट, ठीक है, कोई कार्बोनेट होगा यहाँ पे। तो आइडेंटिफाई सैंपल ए, ये ए को आइडेंटिफाई करना है, तो ए क्या है, कोई मेटल कार्बोनेट है। गैस एक्स को भी आइडेंटिफाई करना है, तो एक्स क्या है हमें पता चल गया कार्बन डाइऑक्साइड गैस है। Write a chemical equation to explain the reaction between A and hydrochloric acid. इसका chemical equation लिखना है। तो मेटल कार्बोनेट हमने बुक में पढ़ा है, सोडियम कार्बोनेट है और एच सी एल, तो सॉल्ट बनता है, ये हमारा कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलता है और वाटर निकलता है, ठीक है। Why does this, uh, gas X turn lime water milky? ये लाइम वाटर को मिल्की क्यों कर रहा है, तो चैप्टर वन का क्वेश्चन बन गया ये, क्योंकि, uh, carbon dioxide gas lime water के साथ रिएक्ट करके कैल्शियम कार्बोनेट बनाता है जो कि इनसॉल्यूबल होता है, ये घुलता नहीं है, जो कि वाइट प्रेसिपिटेट बन जाता है, इसलिए वो पानी वाइट वाइट हो जाता है बहुत, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट और ये इक्वेशन दोनों याद रखना है आपको, बहुत अच्छा question. Number four, you are provided with 90 M L of distilled water. Distilled water समझते हैं क्या होता है, मतलब आपके पास कितना भी गंदा पानी है, ठीक है, आप उस पानी को उबालिए, बॉईल कीजिए, जो वाटर वेपर निकल रहा है उसको फिर एक जगह पे कंडेंस कीजिए और उसको इकट्ठा कर लीजिए। तो ये जो आपको पानी मिला ना, इसी को बोलते हैं डिस्टिल्ड वाटर, सबसे साफ पानी होता है ये, ठीक है।
And 10 M L of concentrated sulphuric acid, ठीक है, पानी है और एसिड भी है, to prepare dilute sulphuric acid. आपको डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड बनाना है, मतलब इस एसिड में पानी मिलाना है। तो what is the correct way of preparing the dilute, कैसे आप मिलाएँगे दोनों को? मतलब बेसिकली ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है एसिड को पानी में मिलाएँगे या फिर पानी को एसिड में मिलाएँगे। तो इसको याद करने का सबसे इजी टेक्निक क्या होता है, आप आइडेंटिफाई कीजिए कि दोनों में कौन ज़्यादा खतरनाक है, एसिड की वाटर। तो आप बोलेंगे एसिड ज़्यादा खतरनाक है, ठीक है, तो इसलिए एसिड को धीरे धीरे ऐड करना है। तो add acid slowly to water और साथ में लगातार हिलाते रहिए, कांस्टेंट स्टरिंग करते रहिए, ठीक है। रीज़न बताना है क्यों आप ऐसे करेंगे, क्योंकि ये रिएक्शन हाईली एक्सोथर्मिक है, बहुत ज़्यादा हीट इवॉल्व होता है और ज़्यादा जोर से अगर आप ऐड कर दिए और ठीक से नहीं हिलाए तो वो हीट इतना हो सकता है कि ग्लास कंटेनर ब्रेक हो जाए, ठीक है, इसलिए धीरे धीरे ऐड करना है। How will the concentration of hydronium ion change on dilution? पानी मिलाते हैं तो इसका कंसंट्रेशन पे क्या इफेक्ट पड़ता है, तो डिक्रीज होगा, ठीक है। पानी ऐड कर रहे हैं, उसका पावर ख़त्म हो रहा है तो डिक्रीज होता है उसका कंसंट्रेशन। चलिए, और इसी के साथ थोड़ा सा एक रिमाइंडर देते हैं थोड़ा वीडियो को पॉज करके कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसे ही क्लास 10 से रिलेटेड कंटेंट बहुत सारे मिलेंगे। और सिर्फ साइंस का ही नहीं, मैथ हो गया, साइंस, एस एस टी, इंग्लिश, चारों ही सब्जेक्ट को काफ़ी डिटेल तरीके से पढ़ा रखे हैं। आप एक बार प्लेलिस्ट सेक्शन देखिए, आपको कई सारे वीडियोज़ मिलेंगे। और अगर आपको ये सब क्वेश्चंस करने में मुश्किल आ रहा है, समझने में मुश्किल आ रहा है, तो हम रिकमेंड करेंगे कि हम जो पढ़ा रखे हैं वन शॉट वीडियो इस चैप्टर को एन सी ई आर टी बुक से, वो ज़रूर देखिएगा, आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार ट्राई कीजिए, देखिए आप में, आप खुद भी खुद ही फील करेंगे कि आप में क्या-क्या चेंजेस आ रहा है, ठीक है। चलिए आगे मूव करते हैं। ये है कुछ रीजन बेस्ड क्वेश्चन, बहुत सारे स्टेटमेंट हम ले लिए यहाँ पे, सबका रीजन बताना है। पहला क्वेश्चन है कि रेन वाटर कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, लेकिन डिस्टिल्ड वाटर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है। तो सिंपल है इसका रीज़न, क्योंकि distilled water pure form of water होता है, इसलिए ये does not dissociate into ions, ions नहीं देता है, इसलिए इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है। जबकि रेन वाटर एक इम्प्योर फॉर्म ऑफ वाटर होता है, इसमें कई सारे आयंस प्रेजेंट होते हैं जिससे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होता है, ठीक है। Number 2, we feel a burning sensation in the stomach when we over eat. ज़्यादा खा लेने से पेट में जलन होता है, तो हमारे पेट में कौन सा एसिड है? एच सी एल एसिड है। ज़्यादा खाएँगे तो ज़्यादा एसिड प्रोड्यूस होगा, इसलिए हमें जलन होने लगता है, ठीक है। Number 3, a tarnished copper vessel regains its shine when rubbed with lemon. Lemon में एक एसिड होता है, टार्टरिक एसिड, तो वो देखिए कॉपर वेसल टार्निश क्यों होता है, क्योंकि वहाँ पे कॉपर कार्बोनेट का फॉर्मेशन हो जाता है ऊपर में, ठीक है। इस बर्तन के ऊपर में कॉपर कार्बोनेट का लेयर जम जाता है और ये लेयर बेसिक नेचर का होता है। जब आप इसको नींबू से रगड़ते हैं तो ये इसमें का एसिड और ये बेस न्यूट्रलाइज हो जाता है, ठीक है, और फिर से वो बर्तन शाइन करने लग जाता है।
Crystals of washing soda change to white powder on exposure to air. अब ये क्यों होता है? तो देखिए, वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला है ये, टेन मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर चाहिए, ठीक है। व्हेन जब इसको आप पानी, सॉरी, हवा में खुला छोड़ देंगे तो ये जो पानी है वाटर वेपर बन के उड़ जाएगा और ये एक वाइट पाउडर में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। Number five, aqueous solution of sodium chloride is neutral but an aqueous solution of sodium carbonate is basic. ये भी एक सॉल्ट है सोडियम क्लोराइड, और सोडियम कार्बोनेट ये भी एक सॉल्ट है। तो इसको जब इस सॉल्ट को जब पानी में घोलते हैं तो ये न्यूट्रल नेचर का होता है, लेकिन जब इस सॉल्ट को पानी में घोलते हैं तो ये बेसिक नेचर का होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि आंसर सिंपल है, क्योंकि ये सॉल्ट जो है वो स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलकर बना है, इसलिए ये न्यूट्रल सॉल्ट है। और ये जो सॉल्ट है वो कैसे बना है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, और ये देखिए सोडियम क्लोराइड जो है स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस मिलकर बना है, इसलिए न्यूट्रल है। जबकि ये जो सॉल्ट है सोडियम कार्बोनेट, ये एक वीक एसिड जिसको बोलते हैं कार्बोनिक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलकर बना है। तो एसिड कमज़ोर है और बेस स्ट्रॉन्ग है, मतलब इस सॉल्ट का नेचर क्या होगा, बेसिक होगा, समझे? तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये दो इक्वेशन भी आप लिख सकते हैं। इसको जब पानी में घोले तो ये स्ट्रॉन्ग बेस स्ट्रॉन्ग एसिड निकला, इसको जब पानी में घोलते हैं तो स्ट्रॉन्ग बेस तो निकलता है लेकिन एसिड जो कार्बोनिक एसिड है ये वीक एसिड है, ठीक है। तो इसलिए इसमें बेस का प्रभाव ज़्यादा रह जाता है, बेसिक नेचर बन जाता है ये। Six, dry hydrogen chloride gas does not turn blue litmus red, whereas dilute hydrochloric acid acid does. बहुत फेमस क्वेश्चन और बहुत इजी क्वेश्चन है कि सूखा हुआ dry hydro H C L gas blue को रेड नहीं करता है, मतलब इसमें एसिडिक गुण नहीं होता है, जबकि डाइल्यूट जिसमें पानी मिला हुआ है वो, आ, ब्लू को रेड कर देता है। तो क्यों? क्योंकि ये सूखा हुआ है, इसमें एच प्लस आयंस नहीं होता है, ठीक है, इसलिए वो उसमें एसिडिक प्रॉपर्टी नहीं होता है। आंसर देख लीजिए, dry H C L gas does not dissociate into ions, ये आयंस ही नहीं देता है, एच प्लस आयंस या फिर कोई भी लिखने से होगा एच प्लस आयन या फिर H three O plus ions, इसलिए लिटमस पे कोई इफेक्ट नहीं होता है। जबकि डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड आयंस देता है, इसलिए वो ब्लू को रेड कर देता है। चलिए seven, during the summer season a milkman usually adds a very small amount of baking soda to fresh milk. तो ऐसा वो क्यों करता है? तो इसका आंसर होगा ये कि baking soda prevents formation of lactic acid, जिससे मिल्क खराब होने से बच जाता है, ठीक है।
और next question, ammonia is a base but it does not contain hydroxyl group. जब हम आपको ये चैप्टर पढ़ा रहे थे तो आपको बताए थे कि हर एसिड में H प्लस आयंस होता है और हर बेस में OH माइनस आयन होता है, ठीक है। तो इसी OH माइनस को हाइड्रोक्सिल ग्रुप कहते हैं, ठीक है। तो अमोनिया जिसका फॉर्मूला होता है NH3, ये बेस है, लेकिन इस फॉर्मूले में कहीं भी OH नहीं दिख रहा है। हम बताए थे हर बेस में OH आपको देखने को मिलेगा, लेकिन इसमें तो OH नहीं है, लेकिन तब भी ये बेस है। तो ऐसा क्यों? तो ऐसा इसलिए है क्योंकि अमोनिया को जब आप पानी में मिलाएंगे ना तो अमोनियम हाइड्रोक्साइड बनेगा। अब तो OH आ गया, इसलिए ये बेस की तरह काम करता है, ठीक है। इस तरीके से आंसर देना है आपको। Next 6, give the chemical name of compound present in tooth enamel. Very important. आपके दांतों में कौन सा केमिकल, अ, प्रेजेंट है? तो कैम-, कै-, कैल्शियम फॉस्फेट आता है ये question. What is the nature of compound, ये किस, किस नेचर का है, एसिड है कि बेसिक है कि न्यूट्रल है? तो ये बेसिक नेचर का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, sweet tooth may lead to tooth decay. अगर आप बहुत ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आपका दांत खराब हो जाएगा, तो ऐसा क्यों? तो देखिए, जब आप बहुत ज़्यादा मीठा खाते हैं ना तो और आपके मुंह में मीठा अगर रह जाता है तो इसमें बैक्टीरिया काम करना शुरू कर देता है और वहाँ पे एसिड का फॉर्मेशन कर देता है आपके मुंह में, ठीक है, दांत में, जीभों में एसिड फॉर्मेशन होता है। इससे क्या होता है, आपके मुंह का पीएच 5.5 से नीचे चला जाता है, ठीक है, और आपका दांत जो है वो बेसिक नेचर का है और आपका मुंह में एसिडिक इन्वायरमेंट है, तो एसिड और बेस रिएक्शन करके आपका टूथ इनेमल गलने लग जाता है वहाँ पे, ठीक है, इसी से कैविटी होता है। तो what is the role of toothpaste in preventing cavity? तो यहाँ पे टूथपेस्ट क्या रोल प्ले करेगा? तो टूथपेस्ट जनरली बेसिक नेचर का होता है, इसलिए जो मुंह में एक्सेस एसिड अभी बना है मीठा खाने का वजह से, वो उसको न्यूट्रलाइज कर देते हैं और दांत का जो, अ, इनेमल है वो प्रोटेक्टेड रहता है, ठीक है। Next 7, why does a honey bee sting cause pain and irritation? इसके डंक में क्या होता है, जब ये काटता है तो बहुत पेन और इरिटेशन होता है। तो क्योंकि ये जब काटता है हमें तो हमारे शरीर में फॉर्मिक एसिड छोड़ देता है, इसलिए हमें पेन और इरिटेशन होता है। इससे रिलीफ कैसे पाएंगे? तो आप क्या कीजिए, कोई भी माइल्ड बेस, वो कम पावर वाला बेस ले लीजिए, जैसे कि टूथपेस्ट हो गया या फिर बेकिंग सोडा, सोडियम बाइकार्बोनेट हो गया, इसको आप रब कीजिए। तो चूंकि ये माइल्ड बेस है, जो एक्सेस एसिड है फॉर्मिक एसिड, वो उसको न्यूट्रलाइज कर देगा, ठीक है, और आपका पेन इरिटेशन कम हो जाएगा। नंबर 8, बहुत अच्छा क्वेश्चन ये। Identify the gases evolved at the anode and cathode in the below experimental setup. ये एक्सपेरिमेंटल सेटअप में ये एनोड है और ये कैथोड है, बताइए कौन सा गैस निकलेगा। तो आपको पहले भी याद करवा चुके हैं, जो चैप्टर वन का, चैप्टर वन का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए थे उसमें आपको याद करवाए थे कि कैथोड में H है तो यहाँ पे हाइड्रोजन गैस निकलेगा, ठीक है, और बच गया क्या क्लोरीन, तो वो एनोड में निकलता है। यहाँ पे जो ब्राइन है, ब्राइन समझ रहे हैं, मतलब सोडियम क्लोराइड का सॉल्यूशन है, ये इलेक्ट्रोलाइट यूज़ किया गया था और इसमें बिजली पास किया गया तो आ, जो एनोड है वहाँ पे क्लोरीन निकलता है, क्लोरीन गैस, और कैथोड पे हाइड्रोजन गैस निकलता है, ठीक है। Name the process that occurs, why is it so called. इस प्रोसेस का नाम क्या है पूरे प्रोसेस का, तो इसको बोलते हैं क्लोर अल्कली प्रोसेस। इसका नाम ऐसा क्यों पड़ा है, इसलिए क्योंकि जो प्रोडक्ट है, जब NaCl का, ये रहा NaCl का जब इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं तो तीन प्रोडक्ट मिलता है, NaOH, Cl2 और H2O। ये मिलता है कैथोड पे, ये एनोड पे, और ये इसी में रहता है, ठीक है, लिक्विड में ही। तो प्रोडक्ट आप देखिए, एक तो क्लोरीन मिला, ऊपर से एक अल्कली मिला, बेस को अल्कली भी कहते हैं। तो आ, क्लोरीन मिल रहा है, अल्कली मिल रहा है, इसलिए इसका नाम क्लोर अल्कली प्रोसेस पड़ गया, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आता है कि क्यों इसका नाम ऐसा है। Illustrate the reaction of the process with the help of chemical equation, तो ये केमिकल इक्वेशन हो गया। Write one use of each of the product of the above process, इसका भी यूज़ बताइए, इसका भी यूज़ बताइए और इसका भी यूज़ बताइए। तो सिंपल है, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। सोडियम हाइड्रोक्साइड का यूज़ है making of soap, detergent, paper making. Chlorine का यूज़ हो जाएगा disinfectant, water treatment, swimming pools में यूज़ होता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में यूज़ किया जाता है। और हाइड्रोजन का यूज़ है fuel, making ammonia for fertilizers, ये सब यूज़ हो गया। फिर write examples of other compounds that can be formed using sodium chloride as raw material. और भी कौन से कौन से कंपाउंड बना सकते हैं, तो बेकिंग सोडा, वॉशिंग सोडा, ये सब बना सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया नंबर नाइन। एक मेटल कार्बोनेट है एक्स, एसिड के साथ रिएक्शन करता है और एक गैस निकलता है। समझ जाए, कार्बोनेट है तो कौन सा गैस निकलेगा, सी ओ टू गैस निकलेगा। Which when passed through solution Y gives the carbonate back. एक सॉल्यूशन वाई के साथ जब पास करते हैं इस गैस को तो कार्बोनेट फिर से मिल जाता है। हम सब सोच रहे थे कि यहाँ पे मिल्कीनेस वाला क्वेश्चन पूछेंगे, लेकिन ये लोग कार्बोनेट दे के क्वेश्चन पूछ दिए। मतलब वही है, मिल्कीनेस बना क्यों, क्योंकि इनसॉल्युबल कैल्शियम कार्बोनेट बनता है ना। तो समझ में आ गया कि ये वाई क्या है, वही लाइम वाटर है, C A O H whole twice. On the other hand a gas G, कोई एक और गैस है G, that is obtained at the anode during electrolysis of brine. अभी पिछले क्वेश्चन में देखे थे कि ब्राइन का जब इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं तो एनोड में क्या सा गैस मिल रहा था, ये गैस था क्लोरीन गैस, ठीक है। Is passed on dry Y, इसको जब ड्राई वाई से पास करते हैं तो gives the compound Z, use for disinfecting chlorine drinking water. तो ये जेड समझ में आ गया, ये क्या होगा, पानी साफ करता है, तो ये हो गया bleaching powder C A O C L two, ठीक है।
तो क्लोरीन को किसके साथ रिएक्ट करते हैं तो ब्लीचिंग पाउडर मिलता है, तो आप बोलेंगे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ। तो एक्स, वाई, जी और जेड कैसे आइडेंटिफाई करें? तो एक्स तो हमें पता नहीं कोई मेटल कार्बोनेट है, कौन सा मेटल कार्बोनेट अभी श्योर नहीं हो रहा है, जो जो पता है पहले वो लिखते हैं। वाई पता चल गया, वाई क्या है, C A O H whole twice, ये रहा, ये वाई का आंसर हो गया। फिर जी, जी पता था क्या हमें, जी पता चल गया था क्लोरीन, तो जी है क्लोरीन, कहीं नहीं लिखा हुआ है, ये रहा, ये रहा जी क्लोरीन, इसका आंसर हो गया। और जेड, जेड कौन सा था, जेड, जेड हमें पता चल गया, ये था जेड, ब्लीचिंग पाउडर है जेड, ठीक है। अब हमें पता करना है एक्स, तो यहाँ पे हम सब में देखिए ब्लीचिंग पाउडर में क्लो-, अ, कैल्शियम है, इसमें कैल्शियम है, तो एक्स में भी हम ले लेते हैं कैल्शियम कार्बोनेट ही, C A C O three, calcium carbonate ले, ले लेते हैं एक्स को, समझे logic. Also write chemical reactions involve, तो कौन सा कौन सा केमिकल रिएक्शन है वो लिख दीजिए। तो ये ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मेशन वाला रिएक्शन हो गया। फिर ये रहा मेटल कार्बोनेट एसिड के साथ रिएक्शन, ये हो गया। और ये क्या था, इस गैस को जब वाई से पास किया गया तो कार्बोनेट वापस मिल गया, ये उसके लिए इक्वेशन हो गया। तो ये कुछ इस तरीके से आंसर जाएगा, समझ में आ गया, ईजी है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। टेन मैच करना है इसको, तो कैसे करेंगे देखिए। सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस है एन ए ओ एच, इसका पीएच जरूर सात से ज़्यादा होगा और काफ़ी स्ट्रॉन्ग बेस है, तो इसको तेरह दे देते हैं, ठीक है। गैस्ट्रिक जूस, हमारे पेट में जो जूस है वो एसिड है, तो इसका पीएच ज़रूर सात से कम होगा, तो सात से कम एक ही ऑप्शन है, ये हो जाएगा। ब्राइन एन ए सी एल का सॉल्यूशन को ब्राइन कहते हैं, तो ये तो न्यूट्रल होता है, पीएच इसका सात होगा। बच गया मिल्क ऑफ मैग्नेशिया, तो इसका पीएच दस दे दीजिए। इसका अगर फॉर्मूला आपसे पूछे तो क्या होगा, M G O H whole twice, याद रखेंगे आप। आइए next question eleven, Diana prepared a cake by two methods. दो मेथड से वो केक प्रिपेयर करती है। पहले मेथड में वो क्या करती है, added baking soda to the cake mixture and let the mixture stand for one hour before placing it in the oven to bake, ठीक है। बेकिंग सोडा ऐड करती है पहले बारी में। दूसरी बार वो बेकिंग पाउडर ऐड करती है उसी केक में और फिर एक घंटे के लिए छोड़ती है ओवन में डालने से पहले। तो state the difference in the cake mixture that Diana is likely to have observe. दोनों में क्या डिफरेंस उसे ऑब्जर्व करने मिला होगा, क्यों? तो देखिए, एक में बेकिंग सोडा ऐड कर रही है, एक में बेकिंग पाउडर ऐड कर रही है, तो आपको दोनों में डिफरेंस पता होना चाहिए क्या डिफरेंस होता है। तो लिखा है कि मिक्सचर टू में ज़्यादा फूला हुआ मतलब केक मिलेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि सोडियम बाइकार्बोनेट और टार्टरिक एसिड ये दोनों चीज़ प्रेजेंट है इस बेकिंग पाउडर में।
ठीक है, तो ये दोनों react on mixing with another one another producing carbon dioxide gas. यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस का फॉर्मेशन होता है जिस वजह से ये मिक्सचर फूल जाता है। ठीक है, तो ये रहा सोडियम बाइकार्बोनेट और एसिड से H प्लस आयन आया तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकला, जिससे ये जो केक मिलेगा वो थोड़ा फूला फूला मिलेगा, सॉफ्ट मिलेगा। जबकि बेकिंग सोडा में चूँकि इसमें एसिड नहीं है तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस नहीं बनता है। बहुत अच्छा question. 12, Amit and Rita decided to bake a cake and added baking soda to the cake batter. Explain with balanced reaction the role of baking soda और mention any other use of baking soda. ठीक है, तो बेकिंग सोडा जब इसमें ऐड करके इसको बेक करेंगे तो थर्मल डिकम्पोजिशन हो जाएगा इस बेकिंग सोडा का, और तीन प्रोडक्ट मिलेगा, सोडियम कार्बोनेट, कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस। तो यहाँ पे बेकिंग सोडा का रोल क्या है, तो बेकिंग सोडा में जब डिकम्पोजिशन हुआ तो सी ओ टू गैस मिला, और ये सी ओ टू गैस क्या कर देगा, इसको फुला देगा, सॉफ्ट कर देगा। ठीक है, अदर यूज़ क्या है बेकिंग सोडा का, तो फायर एक्सटिंग्विशर में यूज़ होता है, एंटा एसिड के रूप में यूज़ होता है, वेरी इंपॉर्टेंट, इसके लिए एक सेपरेट क्वेश्चन बनता है। To neutralise the effect of acid in insect stings, इसमें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन 13 पे आते हैं। Identify the compound of calcium that is use for plastering fractured bones. समझ गए, प्लास्टर ऑफ पेरिस का बात किया जा रहा है, पॉप। ये रहा इसका फॉर्मूला हो गया सी ए एस ओ फोर और hemihydrate half H two O. With the help of chemical equation so how it is prepared. तो कैसे बनाते हैं इसको, तो इतना लेते हैं और हीट करते हैं 373 केल्विन पे, तो डेढ़ मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर निकल जाता है और ये कैल्शियम हेमीहाइड हेमीहाइड मतलब हेमीहाइड्रेट मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर रह जाता है। ठीक है, what precaution should be taken during the preparation of this compound, क्या प्रिकॉशन लेंगे आप कि टेम्परेचर इससे ज़्यादा ना हो, क्योंकि इससे ज़्यादा हुआ तो ये, ये भी पानी उड़ जाएगा। ठीक है, और सी ए एस ओ फोर सिर्फ बचेगा, ये प्रिकॉशन लेना है। और इसका इस्तेमाल आप ऐसा नहीं है कि सिर्फ फ्रैक्चर्ड बोन को सेटअप करने के लिए ही करेंगे, आप क्या कर सकते हैं, इससे टॉयज़ बना सकते हैं, डेकोरेटिव आइटम बना सकते हैं, ये सब में भी इसका इस्तेमाल होता है। बस तो इतना ही क्वेश्चन है। उम्मीद करते हैं आपको इन सब क्वेश्चंस के जरिए पूरा चैप्टर का अच्छा से रिवीजन हो गया होगा और क्या-क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है, किस पे आपको ध्यान देना है, वो चीज़ आपको पता चला होगा। तो इतना ही था ये वीडियो। ये सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स आपको मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगा, बता ही दिए कैसे मिलेगा। आपको सिंपली गूगल में सर्च करना है चैप्टर का नेम, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और लास्ट में ऐड कर देना है बाई CBSE Guidance. इतना लिख के सर्च मारिए, आपको सारा क्वेश्चन आंसर मिल जाएगा। आप उसको पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड करके प्रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, काफ़ी चीज़ सीखने को मिला होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो ज़रूर तीन काम कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए जिससे कि वीडियो का रीच बढ़ेगा, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनका भी भला हो, कर भला तो हो भला। ठीक है, और चैनल पर अगर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.